हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपको CPR के बारे में कुछ बताने जा रही हूँ। देखिए CPR के फुल फॉर्म क्या है, कार्डियो पल्मोनरी रेस्क्यू रिससिटेशन। देखिए तो क्या होता है कि हमारी first aid टेक्निक होती है, जिन पेशेंट को क्या हो जाता है, कार्डियक अरेस्ट हो जाता है, उनको क्या करने के लिए, उनकी लाइफ को सेव करने के लिए हम क्या करते हैं, CPR परफॉर्म करते हैं। ठीक है, देखिए it is a first aid technique to help people who suffer a cardiac arrest. जो पर्सन कार्डियक अरेस्ट से सफ़र कर रहे हैं उन पर्सन को एक तरह का first aid दिया जाता है ताकि हम उनकी लाइफ को क्या कर सके, सेव कर सके। कार्डियक अरेस्ट क्या होता है कि जब पर्सन क्या कर रहे हैं, उसका हार्ट जो ब्रीथ करना, करना क्या कर जाए, स्टॉप कर जाए, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कार्डियक अरेस्ट। इसके अंदर CPR के अंदर क्या होता है, it involve doing chest compression and rescue breath to keep the casualty alive with a defibrillator alive. इसके अंदर हम पर्सन को क्या करते हैं, चेस्ट कंप्रेशन देते हैं और रेस्क्यू ब्रीथ करते हैं, मतलब आर्टिफिशियल ब्रीथिंग कर देते हैं जब तक कैजुअलिटी को हम कहाँ पर ना ले जाएं, डिफिब्रिलेटर पर ना ले जाएं। ठीक है, तो डिफिब्रिलेटर क्या होता है कि हमारा इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता है which can be use to help restart someone heart. जो क्या करता है, किसी के हार्ट को रीस्टार्ट करने का क्या करता है, वर्क करता है। कि जब तक हम पेशेंट को क्या ना करें, डिफिब्रिलेटर पर ना लेके जाए, तब तक हम क्या करते हैं, उसको चेस्ट कंप्रेशन या फिर आर्टिफिशियल ब्रीथिंग देते हैं ताकि पर्सन का हार्ट क्या हो जाए, फिर से वर्क करना स्टार्ट कर जाए। ठीक है, देखिए CPR on its own is unlikely to restart someone's heart. क्या करता है CPR, कैसे वर्क करता है, किसी के हार्ट को रीस्टार्ट करने का काम करता है। However it will increase the chance of defibrillator being successfully. और ये डिफिब्रिलेटर क्या हो, सक्सेसफुली अपना वर्क करे, उसके चांसेस को भी क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है। तो ये क्या होता है, हमारा CPR होता है। ठीक है, अब देखिए कोई भी पेशेंट अगर हमारे सामने है तो उसकी हम असेसमेंट कैसे करेंगे कि पर्सन को क्या है, CPR की नीड है। देखिए if you find someone collapsed you can use the mnemonic D R A B C. अगर हमारे सामने कोई पर्सन कोलैप्स्ड हो जाता है, उसका जैसे फेंटिंग हो जाता है एकदम से, हम उसको लिए क्या करेंगे, D R A B C क्या करेंगे, मैनोमिक का क्या करेंगे, परफॉर्म करेंगे। It will help to remember what to do. ये हमें बताएगा कि हमें क्या करना है। जैसे डी फॉर डेंजर, हमें क्या करना है, जो डेंजर के साइन है उनको क्या करना है, चेक करना है कि पेशेंट को क्या है, डेंजर तो नहीं है, या फिर हम उसको अगर CPR देने जा रहे हैं तो उससे हमें कोई खतरा तो नहीं हो रहा है, तो पेशेंट कॉन्शियस वगैरह है, ये सब कुछ क्या करना है हमें वहाँ पर चेक करना है। डेंजर के जो साइंस हैं उनको असेस करना है। आर फॉर रिस्पॉन्स, जो पेशेंट है उसका क्या करना है, रिस्पॉन्स चेक करना है कि पेशेंट कॉन्शियस है या नहीं है, हमें उस टाइम पे क्या करना है। ठीक है, रिस्पॉन्स चेक करेंगे। ए फॉर एयरवे, पर्सन का जो एयरवे है उसको क्या करेंगे, चेक करेंगे, क्योंकि क्या होता है उस टाइम पे पर्सन क्या हो जाता है, फेंट हो जाता है, अनकॉन्शियस हो जाता है, तो जो उसकी टंग है ना वो क्या कर जाती है, बैकवर्ड मूव कर जाती है, जिसकी वजह से पर्सन क्या नहीं कर पाता, अच्छे से ब्रीथ नहीं कर पाता है। ठीक है, एयरवे उसका क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, उसके जो हेड है, फोर हेड है, उसको जो चिन्ह हमें क्या करना है, ऊपर की तरफ मूव करवाना है और हेड को नीचे की तरफ करेंगे, चिन को ऊपर करके हेड को नीचे, जिससे क्या हो जाएगी, टंग ऊपर की तरफ चली जाए, ऊपर की तरफ चली जाएगी और पर्सन का एयरवे क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, ठीक है। फिर हमें क्या देखना है, ब्रीथिंग देखनी है कि पर्सन की ब्रीथिंग क्या है, पर्सन ब्रीथ कर पा रहा है या नहीं ब्रीथ कर पा रहा है, तो वो चीज़ें हमें क्या करनी है, असेस करनी है वहाँ पे। फिर लास्ट में हम क्या करेंगे, सी सर्कुलेशन भी देख सकते हैं या फिर कॉल फॉर एंबुलेंस। हम लास्ट में हम क्या करेंगे, एंबुलेंस के लिए कॉल करेंगे कि पर्सन को हमने क्या कर लिया, असेस कर लिया कि पर्सन को क्या है, कार्डियक अरेस्ट की प्रॉब्लम है, तो हम क्या करेंगे, एंबुलेंस के लिए कॉल वहाँ पर हम कर देंगे। तो जैसे ही हमने एंबुलेंस के लिए कॉल किया, हम क्या कर देंगे, वहाँ पर CPR परफॉर्म करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। एंबुलेंस के लिए कॉल कर दिया है हमने, CPR करना स्टार्ट कर दिया है। CPR में सबसे पहले हम क्या करेंगे, थर्टी चेस्ट कंप्रेशन क्या करेंगे, पर्सन को देंगे। इसके लिए हमें क्या करना है, place hand centre of hands centre of the person chest over the sternum. जो स्टर्नम का एरिया होता है हमारे हार्ट का, वहाँ पर दोनों हैंड्स को क्या करेंगे, फिंगर को इंटरलॉक करके वहाँ पर स्टर्नम पे हम क्या कर देंगे, कंप्रेशन देना स्टार्ट कर देंगे। कितनी देनी है हमें, थर्टी चेस्ट कंप्रेशन वहाँ पर देनी है। पुश डाउन करना है थर्टी टाइम्स हर स्टर्नम वाले एरिया पे दोनों हैंड्स को इंटरलॉक करके क्या करना है, और बिल्कुल स्ट्रेट हैंड को रख के चेस्ट लेवल के इक्वल रख के हम क्या करेंगे, वहाँ पे थर्टी कंप्रेशन देना स्टार्ट कर देंगे। और कितना पुल डाउन करना है हमें, फाइव सेंटीमीटर नीचे तक क्या करना है, कम हमें पुल डाउन इतने प्रेशर तक फाइव सेंटीमीटर तक जाए, हमें वहाँ पर क्या करनी है, कंप्रेशन देनी है। अगर हमने कंप्रेशन देनी है, पर्सन कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, उसके बाद हम क्या करेंगे, रेस्क्यू ब्रीथ, मतलब वहाँ पर क्या देंगे, आर्टिफिशियल ब्रीथिंग पर्सन की हम क्या कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे। आर्टिफिशियल ब्रीथिंग में क्या करना है, थर्टी तो चेस्ट कंप्रेशन देंगे, उसके बाद क्या देंगे, टू हम क्या देंगे, आर्टिफिशियल ब्रीथ देंगे। और आर्टिफिशियल ब्रीथ हमें कैसे देनी है, कैजुअलिटी के हेड को क्या करना है, बैकवर्ड क्या कर देना है, मूव कर देना है, उसके चिन को ऊपर की तरफ करना है और नोज़ को क्या कर देना है, पिंच कर देना है, नोज़ को क्या करना है, हमें दबाना है। उसके बाद क्या करेंगे, अपने माउथ से उसके माउथ को हम सील कर देंगे। फिर क्या कर देंगे, एक सेकंड के लिए कंटिन्यूस में क्या करेंगे, हम ब्रीथ डालेंगे पर्सन को, आर्टिफिशियल ब्रीथ ही देंगे। सील का मतलब है कि कोई भी जो हम एयर डाल रहे हैं वो बाहर नहीं जानी चाहिए और बाहर की एयर अंदर नहीं आनी चाहिए। ऐसे सील करके हम वहाँ पे क्या कर देंगे, हम आर्टिफिशियल ब्रीथिंग देना स्टार्ट कर देंगे। हम ये हमें कब तक करना है, थर्टी चेस्ट कंप्रेशन और टू रेस्क्यू आर्टिफिशियल ब्रीथिंग हम पर्सन को देते रहेंगे, तब तक कोई हेल्प हमें वहाँ पर नहीं मिल जाती है, ठीक है। तब तक हम ये क्या करेंगे, CPR का जो प्रोसीजर इसको कंटिन्यू हम वहाँ पर रखेंगे।